कॉंग्रेस प्रदेश अद्यक्ष गोविन जिंग डूटास्रा एक दिवस्य दौरे पर लक्षमनगड पहुंचे जहां लक्षमनगड के मणी महल में दोपार को आई जो दो दिवस्य शेक्षिक सम्मिलन में शिर्कत की कारक्रम में बड़ी संख्या में उपस्तित शिक्षको के लिए मजबूर कर दिया है अब सबका प्रयास होना चाहिए कि आने वाले समय में बेटे और बेटियों को कैसे अच्छे शिक्षा दे इस मौके पर लक्षमनगड पंचायद समिती प्रधान मदन सेवदाश श्रीगंगा नगर खालसा लौ कॉलेज के सेवा निवरत प्रा प्रवाल सहीत अने पदादीकारे और शिक्षक शिक्षिकाएं मौजूद रहे मैं ने आपको किसी संकट में डालना चाहता ने पार्टी का मुख्या होने के नाते मेरी पार्टी को संकट में डालना चाहता मैं इतना कहना चाहता हूँ कि हम सब का प्रियास होना चाहिए कि हम कैसे आने वाले समय में हमारे बेटे और बेटियों को कैसे अच्छी शिक्षा दें कैसे क्वालिटी की एजूकेशन दें कैसे वो आगे बढ़ें क्यूंकि देखें जैसे जैसे शिक्षा बढ़ रही है व इसे वरसे हमारे बेटे और बेटियों में तनाव उतना ही ज़्यदा आता जा रहा है यह हमारे आने वाले समय के लिए एक चेलेंज है